Good morning friend, जय जगन्नाथ। चलिए इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आज की Gk की फटाफट सीरीज में मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। वीडियो को एंड तक देखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को इस वीडियो से सीख के जाओगे। यह है पहला question number one, what is the smallest country in the world. ये क्वेश्चन में आपको ऐसा ही पूछा जा रहा है कि सबसे स्मॉलेस्ट कंट्री कौन सी है। सो याद रखना option A is the right answer, Vatican City. अच्छे से याद रखना, वाटिकाना सिटी जो कि सबसे स्मॉलेस्ट कंट्री है। Next number two, what is the largest country in the world. World का सबसे, धरती का सबसे लार्जेस्ट कंट्री कौन सा है? याद रखना, ध्यान से सुनना। Option B is the right answer, Russia. Russia is the largest country in the world. और सबसे स्मॉलेस्ट है, अभी हमने डिस्कस की, द वाटिकाना सिटी। और ये बात अच्छे से याद रखना, ये जो लार्जेस्ट कंट्री है मतलब रशिया, इसका एरिया है, टोटल एरिया है, ये बात अच्छे से याद रखना, one hundred seven seventy lakh ninety eight thousand two hundred forty two. ये बात अच्छे से याद रखना, यानी seventeen, seventeen billion ninety eight thousand two hundred forty two होगा, सॉरी सेवनटीन मिलियन, याद रखना सेवनटीन मिलियन। और ये बात भी अच्छे से याद रखना, वर्ल्ड का, वर्ल्ड का टोटल एरिया से टोटल एरिया का ये इलेवन परसेंट रहे, मतलब ये रशिया सबसे लार्जेस्ट कंट्री है। Next number three, what, what kind of vitamin is in the sun. Sun में कौन सी विटामिन पाई जाती है? ये बात आपको अच्छे से याद रखना चाहिए। विटामिन डी पाई जाती है, यानी option C is the right answer, vitamin D. Next number four, when, when constitution day is celebrated. Constitution day ये कौन सी डे को सेलिब्रेट की जाती है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो हमारा ये सेलिब्रेट की जाती है ट्वेंटी सिक्स नवंबर को। याद रखना, कॉन्स्टिट्यूशन डे सेलिब्रेट की जाती है ट्वेंटी सिक्स नवंबर को। और जो रिपब्लिक डे सेलिब्रेट की जाती है ये सेलिब्रेट की जाती है ट्वेंटी सिक्स जनवरी को, बट ये जो कॉन्स्टिट्यूशन डे है ये सेलिब्रेट की जाती है ट्वेंटी सिक्स नवंबर को, उसी डेट को ये कंप्लीट हुआ था। Next number five, what is the, what is the national game of USA, United State America की जो नेशनल गेम है, जो कंट्री का नेशनल गेम है वो कौन सी है?
सो याद रखना बेसबॉल, यानी option A is the right answer, baseball, जो कि नेशनल गेम है। Next number 6, what is the, what is the percentage of water present in earth, present in our earth? हमारा अर्थ में टोटल कितनी परसेंट की वाटर रहे, वाटर मौजूद है, वो है सेवेंटीन, सेवेंटी वन परसेंट, यानी option D is the right answer, 71% water मौजूद है। और लैंड है total land 29%। Next number 7, milk, milk contain which type of vitamin? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना। जो मिल्क है इसमें कौन सी विटामिन पाई जाती है? याद रखना ऑप्शन ए है विटामिन बी, और ऑप्शन बी है कैल्शियम, ऑप्शन सी है विटामिन ए, डी और ई, और ऑप्शन डी है फैट सॉल्युबल विटामिन। याद रखना ये सभी, यानी ऑप्शन ई यहाँ तो ऑप्शन में नहीं है, जो कि ऑल ऑफ दिस, ये सभी पाई जाती है, जो कि ये सभी विटामिन पाई जाती है मिल्क में। मिल्क में ये सभी प्रकार की विटामिन मौजूद है। Next number 8, when did India, India win the cricket world cup for the first time? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पहला बार जो इंडिया ने अचीव की थी वर्ल्ड कप, ये कौन सी ईयर में? याद रखना 1983 की बात है, कपिल देव ने जिताई थी। मतलब कपिल देव ने 175 रन स्कोर की थी और उन्होंने ये जिताई थी जो कि 1983 में। याद रखना world cup 1983, option, option B is the right answer, 1983 is the right answer. याद रखना जो कि कपिल देव के समय में, जो कि सुनील मनोहर गाभास्कर ने भी थे 1983 में 175 रन स्कोर की थी कपिल देव ने, और ये बात 40 इयर्स पहले ही हुआ था, मतलब 1983 में। Next number 9, when was, when was Pakistan separated from India? India से पाकिस्तान ने कौन सी, कौन सी डेट में और कौन सी ईयर में सेपरेट हुए? याद रखना option D is the right answer, 14 अगस्त 1997 में। Next number 10, when did, when did first world war begin? First जो पहला वर्ल्ड वार है, विश्व युद्ध, ये कौन सी ईयर में हुआ था? याद रखना option D is the right answer, 1940 में ही हुआ था। याद रखना फर्स्ट वर्ल्ड वार हुआ था 1940, 1940 याद रखना। और सेकंड, सेकंड जो वर्ल्ड वार हुआ था ये कौन सी ईयर, कौन सी ईयर में, ये बात अच्छे से याद रखना, ये हुआ था फर्स्ट सितंबर, 1 सितंबर 1939 में ये हुआ था। और ये जो एंड हुआ था, मतलब कंप्लीट हुआ था, ये हुआ था 1945 में।
अच्छे से याद रखना, first world war 1940, second world war 1939 September first, और ये कंप्लीट हुआ था 1945 में। नेक्स्ट नंबर 11, हिटलर, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Hitler was from which country? Hitler ने कौन सी कंट्री से बिलोंग कर रहे हैं? याद रखना वो है Germany. Answer option A is the right answer, Germany. अच्छे से याद रखना। और उनका जो बॉर्न हुआ था, जन्म हुआ था, वो था ऑस्ट्रेलिया में। अच्छे से याद रखना, ऑस्ट्रेलिया में। और 1930 में जर्मनी चले गए थे। याद रखना, Hitler was from Germany. Next number 12, Hitler, Hitler commits suicide on which date? बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन भी। हिटलर ने सुसाइड की थी, याद रखना, जब उन्होंने बंकर के अंदर थी तभी उन्होंने सुसाइड कर ली थी। ये कौन सी ईयर में? ये क्वेश्चन में आपको इतना ही पूछा जा रहा है, हिटलर ने सुसाइड की थी कौन सी ईयर में? 1945 में। याद रखना 1945, यानी option A is the right answer. April 30 1945 में सुसाइड की थी। अच्छे से याद रखना, हिटलर जो कि जर्मनी से था, उन्होंने सुसाइड की थी, सुसाइड की थी अप्रैल 30 1945 में। बहुत ही इंपॉर्टेंट है सुसाइड, ये जो हिटलर के बारे में याद रखना। Next number 13, when does, when does Santa Claus bring gift, bring a gift? याद रखना ये तो आपको पता ही होगा, क्रिसमस में। Next number 40, when is, when is Earth Day celebrated? ये क्वेश्चन में आपको इतना ही पूछा जा रहा है, अर्थ डे कौन सी डेट को सेलिब्रेट की जाती है? 22 अप्रैल को ये सेलिब्रेट की जाती है। याद रखना 22 अप्रैल, यानी option A is the right answer. Next number 15, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Environmental day is celebrated on which date? जो एनवायरमेंटल डे है ये कौन सी डेट को सेलिब्रेट की जाती है? याद रखना विश्व पर्यावरण दिवस ये सेलिब्रेट की जाती है 5 जून को। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, बहुत ही बार एग्जाम में पूछा गया है, यानी option C is the right answer, 5 जून को सेलिब्रेट की जाती है, याद रखना। और जो एनवायरमेंटल डे ये 5 जून को, और जो अर्थ डे सेलिब्रेट की जाती है 22 अप्रैल को। When was, next question 16 है, when was IPL started? IPL जो कौन सी ईयर में शुरू की गई है? इंडियन प्रीमियम लीग ये शुरू की गई है 2008 में, यानी option C is the right answer, 2008, याद रखना। Next number 17, when was the first, first war of independence, independence of India fought?
बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। इसका आंसर है 1857 में ही हुआ था, यानी option B is the right answer, 1857 की बात है। Next number, number 18, what is the, what is the name of our galaxy? हमारा जो गैलेक्सी है इसका नाम क्या है? अच्छे से याद रखना, वो है मिल्की वे गैलेक्सी। याद रखना हमारा जो गैलेक्सी है, सौर मंडल है, वो इसका नाम है Milky Way galaxy. Next number 19, what is the, what is the number of Lok Sabha member? ये क्वेश्चन में आपको इतना ही पूछा जा रहा है, हमारा जो लोकसभा मेंबर में, लोकसभा मेंबर में कितनी की मेंबर होती है, मतलब टोटल, टोटल कितनी की मेंबर होती है, याद रखना 545, यानी option C is the right answer, 545। But ये जो इंडिया से, इंडिया से 544 होती है, 544, और जो और एक है एंग्लो इंडियन, ये बात अच्छे से याद रखना। Next number 20, what is the number of, what is the number of Rajya Sabha member? याद रखना अभी हमने डिस्कस की जो लोकसभा मेंबर है वो है 545 और ये जो राज्यसभा मेंबर है 245, यानी option C is the right answer 245। ये बात अच्छे से याद रखना। सो, और ये बात भी अच्छे से याद रखना, एक्ट, एक्ट 1951 के मुताबिक, याद रखना एक्ट 1951 के मुताबिक इसमें ये जो 245 मेंबर है, ये देख रहे हो 245 मेंबर में से 233 मेंबर, ध्यान से सुनना, ये जो टोटल 245 मेंबर में से 233 मेंबर जो कि रिप्रेजेंटेटिव ऑफ स्टेट और यूटी होती है, मतलब कोई भी एक स्टेट और यूटी की यूनियन टेरिटोरी, टेरिटोरी की रिप्रेजेंटेटिव होती है। बट ये जो और जो 12 रहे ये नॉमिनेटेड की जाती है प्रेसिडेंट के द्वारा। याद रखना जो इंडिया का प्रेसिडेंट के द्वारा ये नॉमिनेटेड की जाती है 12 मेंबर को, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। और एक भी क्वेश्चन रह गया है, ये है 21, what is the study of, what is the study of whole universe called as? ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जो होल यूनिवर्स के बारे में स्टडी करने के लिए, स्टडी करना universe, whole study of whole universe is called as, उसे कॉस्मोलॉजी कहा जाता है, यानी option B is the right answer, cosmology, याद रखना। सो फ्रेंड, हमने ये जितना भी क्वेश्चन डिस्कस की ये सभी को याद रखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस की। सो वीडियो पसंद आया तो लाइक कर लेना और आपके दोस्त के साथ भी शेयर कर लेना और हमारे साथ जुड़ के रहिएगा, क्योंकि इसी चैनल में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस की जाती है, जितना भी एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन है इसी को डिस्कस की जाती है और डेली करंट अफेयर भी डिस्कस की जाती है। डेली करंट अफेयर मतलब हमारा जो आसपास में और इंडिया में जितना भी इम्पोर्टेंट इवेंट ऐसे वगैरह हो रहा है, मतलब कोई भी स्टेट में जो भी हो रहा है इसके बारे में हम डेली बेसिस पे नहीं, टू डे के अंदर डिस्कस कर रहा हूँ।
याद रखना टू डे के अंदर में डेली करंट अफेयर प्रोवाइड की जा रहा है, ये सभी को याद रखना। और नीचे भी एक टेलीग्राम चैनल है Odisha gk world, इसमें ज्वाइन हो जाना, आपको फ्री में सभी ये जितना भी क्वेश्चन दिख रहा है ये सभी का पीडीएफ फ्री में मिल जाएगा। सो मिलता हूँ और एक और एक ऐसा ही इंपॉर्टेंट Gk के साथ, इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय जगन्नाथ।